हाई फ्रेंज आज हम बात कर लेते हैं कैसे एक बिलकुल बेसिक 6 साल पुराना टीवी एक स्मार्ट टीवी में कनवर्ट हो सकता है देखिए मेरे पास एक सिस्टम है JBL का उसके साथ मैंने कनेक कर रखा है Micromax का टीवी जो मेरा टीवी है चलिए, मैं आपको दिखा देता हूँ जो मेरा TV है, ये Micromax का 6 साल पुराना TV है, 40 इंचिस TV नॉर्मल हाई डेफिनेशन नहीं है पर एक फिर भी अच्छा TV है जो कि मैं आपको दिखा देता हूँ साइड उसे भी, Slim है साथ में इसके दो पोर्ट आये थे एक HDMI पोर्ट आया था इसमें आप देख सकते हैं एक device connected है this is called Google Chromecast इसके भी तीन variants आते हैं 1, 2 and 3, this is presently the third variant अगर आपको इसके बारे और जानकारी चाहिए तो आप मेरे videos को देख सकते हैं मैं आप और डी comparison कर रखा है एक और दो और तीन में क्या क्या differences है यह basically इस TV को यह जो TV है basic TV है इसको smart TV बना देता है यह हाँ जी यह जो system है यह device है यह एक normal TV को smart TV बना देती है मैं आपको दिखा जाता हूँ अगर हम इसको TV को off करेंगे अगर देखिए मैं इसको off करके दिखा हूँगा ना जैसी मैं इसको निकालूँगा यह देखिए यह TV बिल्कुल इसमें कुछ भी नहीं है सिवाए अगर मैं इसमें सरफ Tata Sky चला सकता हूँ और कुछ भी नहीं चला सकता बट Google के थुरू जैसे अगर हम वापस इसमें connect करेंगे देखिए मैंने इसमें भी connect कर दिया है इसमें light आ दिया है जैसी मैंने connect करा तो यह Chromecast connect होके यह इसको एकदम smart TV में convert कर देता है यह देखिए यह बिल्कुल एक Google TV बन चुका है यह देखिए प्रॉपर इसमें टाइम आता है टेंपरेचर कितना है अब आप देख सकते हैं यह जो मेरा home theater है अब कोई भी home theater आपका कोई भी पुराना सा पुराना हो नया हो अगर उसमें aux भी connect हो जाता है तो यह easily आपके TV में एक output होते है output system होते है यहाँ पे आपने connect कर सकते है aux cable के थुरू अपने TV में कोई भी पुराना TV वो आपके system में जाके कोई भी speakers हो वो connect कर लीजिए और direct input वो ले सकता है अब देखिए मैं कैसे एक normal TV को smart TV बनाऊंगा अब आप देखिए YouTube खोलेंगे हम make sure आपका जो Wi-Fi है और यह और यह दोनो Wi-Fi phone का और TV का should be the same TV as in the Chromecast और phone का same होना चाहिए Wi-Fi and it should be connected चलिए कोई भी on करते है वीडियो चलिए मेरी open कर लेते हैं नहीं तो copyright issues हो जाते है केतन देखिए अगर मैं प्ले करता हूँ अभी यहाँ पर चल रही है वीडियो आपको यहाँ पे Chromecast पे क्लिक करना है यहाँ पे देखिए लिखा है केतन्स टीवी जैसी मैं क्लिक करूँगा यहाँ पर cast हो जाएगा यह देखिए जैसी मैंने यहाँ cast किया यहाँ पे आ चुका है यह बिल्कुल basic मेरा 6 साल पुराना टीवी है लेकिन यह phone से सब कुछ कास्ट कर सकता है Netflix, YouTube, Hotstar everything can be casted और यह सारी जो आवाज है मेरे home theater पे आएगी मैं इसकी volume बढ़ा के दिखा हूँ यह देखिए कितना सुन्दर लग रहा है एकदम मेरा 6 साल पुराना जो TV है एकदम smart TV बन चुका है इसमें सब कुछ सब चलता है अगर आपको इसमें भी पॉस कर सकते हैं पॉस पे क्लिक करा पॉस हो गया प्लेपिक करते ही क्लिक अन हो जाएगा यह दिस इस दी पावर आफ गूगल क्रोम कास्ट गाईज यह बहुत अच्छा आपके असेसरी है आपके बाद जरूर होना चीए घर पे आप इसमें अवाज देए जीरे सब कुछ कर सकते हैं यह देखिए मैं अगर अगर कम करूँगा यहाँ पे यह देखिए कम हो रहा है तो गाईस मेरी रिक्मेंडेशन यही है कि आप टीवी रहने से पहले अगर आपका टीवी अच्छा फंक्शनल है तो आप उसको जरूर अपग्रेड करें आपका अगर बजट बहुत कम है तो आप गूगल क्रोम का स्टू भी ले सकते हैं बिकास दोनों में पंदरा सो रुपे का फारक है बट कोई भी स्पेसिफिकेशन या फीचर ज्यादा फारक नहीं सरफ 10% का बेटर परफॉर्मेंस है उसमें और राइड गाईस थाइंक्स फर वाचेंग डू लेट मी नो इन दे कमेंट्स कि आपको कुछ और चेंजिस या कुछ आपको कुछ आपके क्वेस्टेंस होतो थैंक्स फवाचिंग गाईस दो लाइक अबस्प्राइब